आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर। आज हम चर्चा करेंगे kangana ranaut के बारे में। Himachal की बेटी है, कभी हार नहीं मानेगी और हम आपके साथ हैं। जो सब हो रहा है वो अच्छी बात नहीं है। पूरा समीक्षा करेंगे इस वीडियो में और देखेंगे कि क्या कर सकते हैं हम लोग कंगना को हेल्प करने के लिए। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले क्या हुआ है, सबसे पहले बात करते हैं। कई सेक्शन में डिवाइड किया है इसको, चार सेक्शन में। आइए चलकर शुरुआत करते हैं सेक्शन वन से। सबसे पहले सेक्शन में बात करेंगे हुआ क्या है एक्चुअली। तो आपको अपडेट कर दें अगर आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि बॉम्बे में जो कंगना का हाउस है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। जी हाँ, within one day Maharashtra government has destroyed her office. Reason क्या दिया गया कि जहां पर बाथरूम होना चाहिए, जहां किचन होना चाहिए, वहां पे बाथरूम बना है, वाइस वर्सा, और पानी हो रहा है, इस वजह से हम आपको प्रॉपर्टी को डैमेज कर रहे हैं। देखिए ये प्रॉपर्टी की लाइव इमेज आपको दिखा जा रही है, जिसके चलते हुए सब कुछ तहस नहस कर दिया गया उनके घर पे। अब इससे क्या फर्क पड़ता है? हाई कोर्ट ने भी बोला है कि जो काम एक दिन में किया गया है वो कुछ लगता है किसी प्रेशर से किया गया है या फिर किसी बदले की भावना से किया गया है। क्यों? क्योंकि अगर महाराष्ट्र गवर्नमेंट चाहती है तो एक दिन के समय को नोटिस देने के बाद उसकी कार्रवाई होती है कोर्ट में, उसके बाद कुछ लीगल एक्शन लिया जाता है, उसके बाद डिस्ट्रक्शन होता है। ऐसे प्रॉपर्टी को एक दिन में नहीं तोड़ा जा सकता है प्रॉपर्टी के थ्रू। एग्जाम्पल देखिए, दाऊद इब्राहिम का मकान अभी तक खड़ा हुआ है बॉम्बे में, कोई कुछ हाथ नहीं लगा सकता उसको। और यहां पर देखिए एक फिल्म अभिनेत्री जो कि भारत की प्रिय बेटी है, उसका घर एक ही दिन में तोड़ दिया गया, जबकि वो घर पे भी नहीं थी उस टाइम पे। तो ये शर्मनाक हादसा हुआ है बॉम्बे में, जिसके लिए हम आवाज उठा रहे हैं, जिसके अगेंस्ट हम उनके साथ हैं। देखिए अब आप समझिए बातों को जरा, इनको क्योंकि यहाँ पर पॉलिटिक्स प्रेशर भी है और साथ में इनके पास में अब सिक्योरिटी इंक्रीमेंट भी कर दिया गया है, तो आपको थोड़ा सेंसिटिव इंफॉर्मेशन रखनी है अपने पास में। कमेंट को थोड़ा प्लीज सेंसिटिव करके रखिएगा। हम सिर्फ यहाँ पर तथ्य प्रस्तुत करने की कोशिश कर रहे हैं, आपका अपना जो व्यू होगा आप उसको शेयर कर सकते हैं। सेक्शन टू में चलते हैं। तो Bollywood is not all gold and glittery. यहाँ पर बहुत काले छुपे हुए हैं और इनके गैंग में सब कुछ होता है। यहाँ पर ड्रग से लेकर सब कुछ चलता है। देखिए हम आपको पार्टी की कुछ व्यूज दिखा रहे हैं जो करण जौहर की पार्टी में थे इनिशियली। तो ये सब, ये सब अच्छी बात नहीं है कि ड्रग्स वगैरह ली जाती है। हमें मालूम नहीं है कि ली जाती है कि नहीं ली जाती, पर पिक्चर से ऐसा लग रहा है कि डेफिनेटली ली जाती है। और जिस तरह से रिया चक्रवर्ती ने बीस एक्टर का, एक्टर्स का नाम लिया है, including some of the star kids, तो लग रहा है कि कुछ ना कुछ यहाँ पर चल रहा है, जिसकी वजह से ये सब अपने आप को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं और ये सब षड्यंत्र चला जा रहा है ताकि मीडिया इस केस को हटकर, अ, कंगना के तरफ को थोड़ा ध्यान बटे जाए। तो ये समझिए कि जो ये सब हो रहा है, हमें नहीं लग रहा है कि अच्छी बात है। किसी का भी घर हो, चाहे आपका घर हो, चाहे हमारा घर हो, चाहे कंगना का घर हो, एक दिन में इस तरह से इलीगली उसको तोड़ना ये अच्छी बात नहीं है।
अब अगर बात करें, एक और प्रॉब्लम है bollywood में कि यहाँ पर स्टार किड्स को एक फ्री एंट्री मिल जाती है। फ्री एंट्री पास होता है, अगर आप एक स्टार फैमिली में बॉर्न है तो आपको डेफिनेटली लॉन्च कर दिया जाएगा। करण जौहर की मूवी में किसी ना किसी मूवी में आपको लॉन्च मिल जाएगा। और अगर आप स्टार फैमिली से बिलोंग नहीं करते हैं तो आपको बहुत स्ट्रगल करनी पड़ेगी और हो सकता है आपको स्टार ना मिले ही ना मिला, कोई आपको मेन रोल मिले कि ना मिले। तो ये सब एक एक प्रॉब्लम है जिसके थ्रू चलते हुए कंगना ने काफी स्ट्रगल किया है और उसके बाद उसने उसको आगे ले जाने की कोशिश की है और हेल्प करने की कोशिश की है। अब देखिए, कोई भी स्टार किड होगा उसको लॉन्च आराम से मिल जाएगा, मूवी मिल जाएंगी, कई कई मूवी साइन हो जाती है आने से पहले ही उनके पास में। तो ये थोड़ा सा एक डिफिकल्ट फेज है जो नए नए कमर आते हैं बाहर से, स्पेशली जैसे Himachal से कंगना आई हैं तो उनको स्ट्रगल करना पड़ा बहुत, पर उन्होंने बहुत अच्छा, बहुत अच्छी अभिनेत्री हैं और उन्होंने बहुत सारी मूवी दिखाई है। कुछ मूवी जो हमारी चुनिंदा हमारी पसंद भी है, एक उनकी थी क्वीन, बहुत अच्छी एक्टिंग की है उन्होंने अपनी मूवी के रेफरेंस में। इसके अलावा उनकी मूवी थी तनु वेड्स मनु, उसमें भी बहुत डबल किरदार निभाया उन्होंने, बहुत अच्छी मूवी प्रस्तुत की है हम लोग हम लोगों के लिए। तो बहुत अच्छी अभिनेत्री हैं। और मणिकर्णिका में तो उन्होंने मणिकर्णिका में तो उन्होंने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया था, बहुत शानदार अभिनेत्री अभिनेत्री की तरह से उन्होंने काम किया है। इसके अलावा पंगा एक नेशनल अवार्ड विनिंग मूवी है जिसके लिए उनको बहुत प्रोत्साहन दिया गया है, काफी अच्छी मेहनत की है उन्होंने उस मूवी में भी। तो ये दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अब हम अपना कंक्लूजन बताते हैं। देखिए, चाहे आपका बच्चा हो चाहे हमारा बच्चा हो, अगर कुछ गलती की है तो ठीक है, आपको उसको समझाना है, आपको उसको बात करनी है, आपको उसको रेक्टिफाई करना है। ऐसा नहीं कि उनके पीछे से घर को तोड़ दिया है। हमें नहीं मालूम एक्चुअली क्या सिचुएशन है, क्या कंगना और उदय ठाकुर के बीच में क्या चल रहा है, ना हम यहाँ पर कोई पॉलिटिकल टिप्पणी करना चाहते हैं, पर आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि हो सकता है यहाँ पर किसी पॉलिटिकल पार्टी का मोटिव भी बिहाइंड हो। हम लोग यहाँ किसी पॉलिटिक्स को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम लोग सिर्फ एक फैक्ट को डिस्कस कर रहे हैं जो हाई कोर्ट ने क्लियर किया है कि एक दिन के अंदर आपको घर नहीं तोड़ना था। वो गलत इंफॉर्मेशन, वो गलत चीज है, उन्होंने उसके ऊपर स्टे दिया है। अब टूट गया है, डैमेज हो गया है, अब आगे देखते हैं क्या होगा उसके बारे में। हम आपको कीप स्टे ट्यून्ड, हम आपको पोस्टेड रखेंगे अपने चैनल पर। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा। जय हिंद, कमेंट लिखिएगा, जय भारत।